आज मैं बनाऊंगी gajar ka halwa. ये हलवा बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। चलिए बनाते हैं gajar ka halwa. इसको बनाने के लिए एक बड़ा सा कढ़ाई ले लेंगे और अगर हम दो किलो गाजर ले रहे हैं तो हम ढाई से तीन लीटर दूध ले लेंगे, फुल क्रीम। अब एक पैन ले लेंगे, उसमें हम दो चम्मच पानी गर्म कर लेंगे। पानी गर्म हो जाएगा, उसके बाद उसमें हम दूध डाल देंगे। अपना सारा दूध हम एक साथ डाल देंगे और उसको चलाते रहेंगे। उसको हाई फ्लेम पे चलाएंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक। उसके बाद हम अपना गैस स्टोव स्लो कर लेंगे और उसको चलाते रहेंगे। साइड साइड से भी चलाते रहेंगे, किनारे किनारे से भी, और आराम से उसको हम चलाते रहेंगे ताकि हमारा दूध जले नहीं और साइड साइड से चिपके नहीं सारा। उसको हम साइड से निकालते हुए चलाते रहेंगे। हमारा खोआ बन जाएगा। खोआ बनने में दो ढाई लीटर दूध का खोआ बनने में कम से कम आपको ढाई से तीन घंटे लग सकते हैं। ज़्यादा भी लग सकते हैं, कम भी लग सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। अब हम चलते हैं हलवा की ओर। हलवा के लिए हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लेंगे, जो भी आपको पसंद हो, और गाजर को हम कद्दूकस कर लेंगे। ग्रेटर से अच्छे से ग्रेट करके काजू का, इसको गाजर को रख लेंगे। और दो किलो हम मैंने गाजर लिया है तो उसमें दो सौ ग्राम मैं चीनी लूँगी। हमारे घर में सब मीठा पसंद नहीं करते हैं, इसलिए मैं दो सौ ग्राम चीनी लूँगी। इससे सही मीठा हो जाएगा जितना हमें चाहिए। लगभग तीन सौ ग्राम मैंने बादाम लिए, सौ ग्राम काजू और सौ ग्राम किशमिश। अब मैं एक पैन ले लिए बड़ा सा और उसमें मैं लगभग डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम घी डाल दी हूँ, शुद्ध देसी घी। घी को हम गर्म कर लेंगे। उसके बाद मैं इसमें किशमिश और काजू काजू को मैंने थोड़ा सा तोड़ लिया है, टुकड़ों में कर लिए हैं ताकि वो उतना बड़ा बड़ा काजू का पीस खाने में अच्छा नहीं लगेगा। और किशमिश को मैंने पूरा ही रखा है। अब इसको मैं रोस्ट कर लूँगी गैस को स्लो करके। हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे हम, नहीं तो वो जल जाएगा। इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब ये रोस्ट हो जाएगा तो इसको निकाल के हम साइड में रख लेंगे। घी हमारा गर्म है, उस घी में और ज़्यादा घी ऐड नहीं करना है। उतने ही घी में जो हमने घी डाले हैं उसमें हम अपना गाजर डाल देंगे। गाजर डालकर हम उसको चलाते रहेंगे अच्छी तरह से। गाजर में से पानी छूटेगा, इसलिए उसको हमें अच्छे से चलाना पड़ेगा। लगभग तीस मिनट तक हम इसको चलाएंगे। दो किलो गाजर है तो कम से कम तीस पैंतीस मिनट लग जाएंगे। जब इसका पानी पूरा अच्छी तरह से सूख जाएगा, इसको चलाते चलाते हम पानी को सुखा लेंगे। गैस स्टोव हाई लो जो मर्जी आए आप करते रहें। आपको अगर जल्दी करना है तो हाई फ्लेम पे कर लें और आराम से है तो लो कर लें। हाई पे अगर जलने लगे तो फिर उसको स्लो कर दें, कम कर दें।
उसको चलाते रहें, उसको रोक छोड़ना नहीं है। पाँच दो, एक दो चार मिनट के लिए ठीक है, बट उसको चलाते रहना है, नहीं तो वो जल जाएगा अंदर से। अब इसमें हम मावा डाल देंगे, जो हमने मावा तैयार किए थे। मावा मैंने डाल दिए हैं। अब मावा को मैं इसमें मिक्स कर लूँगी अच्छे से। मावा को मिक्स करते हुए हम चलाते रहेंगे, उलट पलट करते रहेंगे, ऊपर से नीचे से चलाते रहेंगे उसको, ताकि वो कहीं से भी जले नहीं, चिपके नहीं और एक अच्छे से मिक्स हो जाए। साथ में हम चीनी भी डाल देंगे। चीनी इसलिए डाल देंगे क्योंकि चीनी का पानी छूटेगा, तो उसका पानी भी और खोआ में जो भी पानी है थोड़ा सा और गाजर में सब एक साथ हमारा पक जाएगा, अच्छे से कुक हो जाएगा हमारा। अच्छे से कुक होने के बाद उसमें से घी बाहर आने लगेगा, घी आपको दिखाई देने लगेगा उसमें। उसको भूनते भूनते जब हम उसको भूनते रहेंगे तो उसमें से घी छूटने लगेगा। जब हमारे कढ़ाई में से घी छूटने लगे तो उसके बाद तो हम गैस को स्लो कर लेंगे। गैस को फिर कम कर लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल कम कर लीजिए जितना आपका गैस स्टोव कम होता हो। और उसके बाद उसको पंद्रह से बीस मिनट तक आप रोस्ट कीजिए। उसको अच्छे से रोस्ट करते रहिए और अपने जो भुने हुए ड्राई फ्रूट्स हैं आपके वो डाल देंगे हम उसमें। ये घी दिख रहा होगा आपको मेरे कढ़ाई में। अब मैंने इस पर ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिए, मैंने बादाम भी, आधा बादाम मैंने अभी डाल दिए, आधा मैं बाद में डाल दूँगी गैस स्टोव बंद करने के बाद। अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल दूँगी जो मैंने रोस्ट किए थे। और अब एक बड़ा चम्मच घी, एक बड़ा चम्मच घी लेके लगभग पचास ग्राम घी मैं फिर से अब डालूँगी जब मेरा हलवा ऑलमोस्ट डन हो गया है। जब उसमें से ऑलरेडी घी छूटने लगा था उसमें मैं एक बड़ा चम्मच घी और डालूँगी। ये हलवा काफ़ी रिच बनता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। इस तरीके से अगर आप हलवा बनाएंगे अपने घर में एक बार तो आपके बच्चे या जिसको भी आप खिलाएंगे वो दोबारा फिर और किस कोई भी रेसिपी से किसी भी तरीके से बनाया हुआ हलवा नहीं खाएंगे। क्योंकि मैंने एक बार इस तरह से हलवा बनाए, अब मेरे बच्चे कभी भी किसी और तरीके से मुझे हलवा नहीं बनाने देते हैं। मुझे बोलते हैं मम्मा हलवा बनाना है तो ऐसे ही बनाओ। तो हलवा रेडी हो गया है मेरा, मैंने इसको चला लिए है अच्छे से। अब मैं गैस स्टोव को बंद कर दूंगी। गैस स्टोव बंद करके इसको हम ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा अच्छे से तो मैं इसको बाउल में शिफ्ट कर लूँगी अपने किसी भी कंटेनर बाउल जिसमें ढक्कन हो उसको उसमें रख स्टोर कर लेंगे हम इसको। और ये हम इसको फ्रिज में डाल देंगे। अब जब हमें खाना होगा या हमें सर्व करना है जब भी, तो हम इसमें से जितना हमें सर्व करना है उतना क्वांटिटी में निकाल के फिर उसको माइक्रोवेव में गर्म कर लेंगे। अगर माइक्रोवेव नहीं है तो आप गैस पे गर्म कर लीजिए उसको, कोई दिक्कत नहीं है।
और इसमें अब ड्राई फ्रूट्स वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें सारा कुछ बनने टाइम में ही डल गया है। लगभग इसमें 200 से 300 ग्राम बादाम डाले हैं मैंने, 100 ग्राम काजू डाले हैं, लगभग तीन चार सौ ग्राम इसमें ड्राई फ्रूट्स डल चुके हैं। आपको कम पसंद हो तो कम डालें, अगर आपके बच्चे नहीं खाते हैं ड्राई फ्रूट्स तो इतना डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। स्वाद पे कोई फ़र्क नहीं आएगा, वो हलवा इतना ही टेस्टी बनेगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। इस हलवा को एक बार बना के देखिए, बहुत ही मज़ेदार हलवा बनता है। मेरा तो हलवा बाउल में आ चुका है, अब ये आएगा मेरे प्लेट में। हलवा देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और खाने में तो लाजवाब है ही। मुझे इसको टेस्ट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं इसको कई बार बना चुकी हूँ, कई सालों से बना रही हूँ मैं इस हलवा को, इसलिए मुझे टेस्ट तो मुझे पता ही है कि ये कैसा बनने वाला है। तो ये हलवा बहुत ही टेस्टी है। मैं तो चली हलवा खाने, आ, आप चलिए हलवा बनाने की तैयारी करने लग जाइए। ये हलवा किसी होटल जैसा नहीं है, किसी ढाबे जैसा नहीं है, ये हलवा बिल्कुल घर जैसा है। हमारी माँ, हमारी दादी, हमारी नानी जैसे बनाती हैं, ये हलवा उस तरह का है। ये हलवा कहीं नहीं मिलने वाला है आपको, ये रेसिपी कहीं नहीं मिलने वाला है।